दोस्तों स्वागत है मेरे चैनल पे। और दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ Honeywell thermostat और Honeywell जो एक्टिवेटर वाल होता है उसकी कैसे wiring करते हैं। पूरा डिटेल्स में इस वीडियो को देखिए। मैंने एक एक चीज़ को बहुत ही बारीकी से बताया है। अगर ये आप वीडियो देख लेते हैं तो आपको Honeywell thermostat और Honeywell जो एक्टिवेटर वाल होता है उसकी wiring आपको पूरा अच्छे से समझ में आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो Honeywell होम करके हमारे पास एक एक्टिवेटर वाल है जो कि थ्री वे है। थ्री वे का मतलब एक दो तीन, ये तीन साइड में रहेगा तो ये थ्री वे वाल्व है। और इसकी wiring कैसे करते हैं Honeywell thermostat से वो पूरा इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। तो वीडियो पूरा देखिए तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। यहाँ पे मैंने पूरे कनेक्शन रेडी कर दिए हैं और मैं आपको यहाँ पे पहले चालू करके आपको दिखाता हूँ कि ये किस तरह से काम करता है। तो यहाँ पे अभी ये ऑफ पोजीशन में है। तो अभी मैं यहाँ पे देख सकते हो टेम्परेचर को मैंने 30 पे सेट करके रखा है, जबकि मेरा रूम टेम्परेचर 29 है। तो मैं इसको अभी सेट करके आपको दिखाता हूँ।
पहले हम लोग दोस्तों इसकी wiring समझ लेते हैं। देख सकते हो ये थ्री वे वायर का है और इसमें ब्राउन, ब्लैक और ब्लू ये तीन वायर होते हैं। तो ये जो ब्राउन वायर जो होता है वो क्लोज के लिए होता है, यानी जब आपको इस बॉल को बंद करना है उसके लिए ब्राउन वायर में फेस देना होता है, यहाँ पे आप देख सकते हो। और ब्लैक वायर जब ओपन करने के लिए होता है, जब आपको वॉल को ओपन करना है यानी चालू करना है, उस समय आपको ब्लैक वायर में फेस देना है। और ये जो ब्लू वायर है उसके अंदर हमारा न्यूट्रल वायर आएगा। तो इस तरह से इसकी कनेक्शन है। पूरा देखिए, मैं आपको बताने वाला हूँ डिटेल्स में कनेक्शन। तो यहाँ पे मैंने तीनों को कनेक्ट कर दिया है, देख सकते हो इसके अंदर भी हमारे thermostat में भी पावर है और अभी इसके अंदर भी पावर है। तो अभी मैं इसको ऑन करके आपको दिखाता हूँ। ये जब नीचे आएगा उस समय ये ऑन हो जाता है। तो अभी इसके अंदर जो टेम्परेचर है वो तीस पे मैंने सेट करके रखा है। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये कूल मोड पे है। और ये जो स्पीड है इसका फ़ैन का वो आप किसी पे भी ऑटो पे भी सेट कर सकते हैं, किधर भी आप सेट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और अभी मैं यहाँ पे ना इसका जो टेम्परेचर है ये कमती करता हूँ, यहाँ पे देख सकते हो। तो ये हमारा अभी टेम्परेचर हमने कमती किया, 25 पे किया, रूम टेम्परेचर 26 है। तो ये देख सकते हो हमारा जो ये वाल्व है नीचे आ रहा है, ये यानी अभी ये ऑन पोजीशन में है। अगर मैं इसको ऑफ करना है तो ये जो टेम्परेचर है इसका थोड़ा सा बढ़ा दूंगा, यहाँ पे 26.5 है तो मैं इसको अगर 27 कर देता हूँ, फिर आप देखना यहाँ पे ये ऑफ हो गया, यानी ऊपर के साइड में जाएगा तो ये ऑफ हो गया। तो अभी हम बात करते हैं फ्रेंड इसका कनेक्शन का। तो ये जो हमारा thermostat है 220 वोल्ट का कनेक्शन है और कैसे कनेक्शन करते हैं वो आपको दिखाता हूँ मैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे जो G one, G L, G M, G H यानी ये हमारा ये तीन स्पीड के हैं, लो, मीडियम, हाई। तो अभी मेरे पास मोटर नहीं है तो इसके लिए मैंने उसका कनेक्शन नहीं इसमें किया है। बाकी आपका जो वॉल का कनेक्शन कैसे करना है वो मेन चीज़ है, तो आपको कैसे करना है वो देखो आप। ये जो ब्लू वायर है ये न्यूट्रल है, यहाँ पे एन लिखा हुआ है चौथे नंबर में, तो ये हमारा न्यूट्रल हो गया। और यहाँ पे मेन चीज़ है देख सकते हो ये वॉल के तीन वायर हैं, ये जो ब्लैक वाला इसके तीन वायर आते हैं। यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे तीन वायर हैं, जिसमें ब्लैक, ब्राउन और ब्लू हमारा न्यूट्रल है यहाँ पे। तो न्यूट्रल को हमने यहाँ पे लूपिंग करके देख सकते हो, ये एक न्यूट्रल वायर हमने thermostat को दिया है और एक न्यूट्रल वायर से डायरेक्ट हमने ये जो वाल्व है उसको कनेक्शन कर दिया है, क्योंकि न्यूट्रल इसको भी देना चाहिए तभी ये चालू होएगा। और यहाँ पे फेस वायर देख सकते हो, फेस फेस न्यूट्रल दो वायर आए हुए हैं। तो यहाँ पे मैंने फेस वायर thermostat का जो यल है यानी एक नंबर का पॉइंट है उसके अंदर कनेक्ट कर दिया है। अभी आप देखो मैंने यहाँ पे thermostat में इसको कनेक्ट की, कनेक्ट किया है। ये जो मेरा न्यूट्रल वायर है यहाँ पे, तो ये जो मोटर है इसके तीन वायर आते हैं यहाँ पे, एक तो ब्राउन आएगा, एक ब्लैक आएगा और एक ब्लू आएगा। तो ब्लू वायर को मैंने यहाँ पे डायरेक्ट दे दिया है न्यूट्रल में, और ये जो ब्राउन वायर आता है यहाँ पे मैंने thermostat के दो नंबर में यानी जो सी एच है ना उसमें कनेक्ट कर दिया है, और जो ब्लैक वायर है वो जो डब्लू है उसके अंदर कनेक्ट कर दिया है। जिससे क्या होएगा, जब आपका कूलिंग का जब टाइम आएगा तो ब्लैक में पावर आ जाएगा, और जब आपका कूलिंग हो जाएगा फिर आपका ब्राउन में चला जाएगा, जिससे आपका ये जो मोटर है ये ऑफ हो जाएगा। अभी देखो ये मोटर अभी ऑन है ना, तो अभी क्या है मोटर ऑन है तो हमारा जो पावर सप्लाई है वो ब्लैक में है। ये देखो अभी ब्लैक में है और ब्राउन में पावर चला गया है। और अभी मैं इसको thermostat को थोड़ा पावर जो है टेम्परेचर रूम टेम्परेचर से थोड़ा बढ़ाता हूँ। अभी इतना किया, अभी देखना यहाँ पे आप, ये अभी ऊपर जा रहा है यानी ऑफ हो रहा है, और यहाँ पे पावर ब्लैक में से चला गया और ब्राउन में आ गया। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा देख सकते हो एक नंबर में फेस आ गया यानी 220 वोल्ट का हमारा फेस आ गया। दूसरे नंबर पे आपको क्या करना है, ये जो वॉल है इसको जिसको जिस टाइम आपको क्लोज करना है उसका वायर इसके अंदर आएगा, यानी यहाँ पे देख सकते हो सी एच यानी दो नंबर में यहाँ पे ब्राउन वायर जो लगा हुआ है, ये जो वॉल का ब्राउन वायर वो यहाँ पे दो नंबर में आएगा, और वाई यानी जो हमारा कूलिंग का टाइम है वो हमारा तीसरा नंबर यानी ब्लैक वायर, ये देख सकते हो ब्लैक वायर मैंने इसके अंदर ये जो वाल के तीन वायर आते हैं उसको मैंने यहाँ पे तीन नंबर में कनेक्ट किया है, जिससे हमारा जब टेम्परेचर ज़्यादा होएगा उस समय हमारा ये thermostat ऑन होएगा और ये हमारा जो वाल है वो वर्क करेगा। तो अभी मैं आपको चेक कराता हूँ पावर के कनेक्शन के साथ साथ। तो यहाँ पे आप देखिए अभी इसके अंदर हमारा फेस वायर टेस्टर मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो अभी मैंने ऑफ करके रखा है, अभी मैं ऑन करूँगा और आपको दिखाऊंगा किस तरह से इसमें पावर आएंगे। तो यहाँ पे मैंने अभी पावर को ऑन कर दिया।
और यहाँ पे आप देख सकते हो टेस्टर में लाइट ग्लो कर रहा है। तो ये यानी हमारा फेस हो गया 220 वोल्ट, जिससे हमारा ये कंट्रोलर काम करता है। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये दूसरा नंबर में यानी ये हमारा फेस यहाँ पे लगा हुआ है, तभी ये हमारा ये जो मोटर है वो ऑफ होएगा। और अभी यहाँ पे देख सकते हो तीसरा नंबर में फेस नहीं है और चौथे नंबर में तो हमारा ये न्यूट्रल वायर है। लेकिन जब ये टेम्परेचर हम यहाँ पे कमती करेंगे, कम करेंगे, देखो अभी मैं कम करने वाला हूँ, अभी मैंने तेज़ कर दिया, उस समय आप देखो ये नीचे आ रहा है और यहाँ पे हमारा पावर देखो आप तीसरे नंबर पे आ गया, यानी हमारा ब्लैक में पावर आ गया और यहाँ ब्राउन में पावर चला गया। तो इस तरह से इसका कनेक्शन करना है। तीनों वायर जो हमारा ये वॉल का होता है, ब्लैक जो हमारा ब्लू है वो न्यूट्रल है और जो ब्राउन है इसको हम दो नंबर में देंगे यहाँ पे सी एच में, और जो ब्लैक वायर है वो अपना तीन नंबर में आ जाएगा। इस तरह से इसका कनेक्शन है। अगर कोई भी क्वेश्चन है, अगर आपको कोई भी तकलीफ़ है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, आपकी पूरी सहायता की जाएगी। और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।